ग्राम बद्वार में आज हुई हलकी बारिश में रामफल कुश्वाहा का कच्चा मकान हुआ धरासाई गनीमत रही की मकान गिरते समय घर का कोई सदस्य घर के अंदर नहीं था मौजूद अन्य था हो सकती थी बड़ी दुरगटना आपको बता दें कि शासन द्वारा गरीब गरीबों को पक्का मकान देने के लिए आवास योजना शुरू की गई है लेकिन ग्राampa पंचायतों द्वारा इस योजना का लाब ग्रीबों को देने में कई तरह की मनमानी की जाती रही है जिसके चलते कई बार योजना के वास्तविक खकदार हित्गराही इसके लाब से वंचित हो जाते हैं। बदवार निवासी 65 वर्षियर रामफल कुश्वाहा के साथ भी यही हुआ। उनके पास कच्चा मकान होने के बावजूत आज तक उन्हें आवास योजना का लाब नहीं दिया गया। रामफल कुश्वाहा द्वारा आवास योजना के लिए कई बार पंचायत का दर्वाजा खट खट आया गया लेकिन उनकी एक भी नहीं सुनी गई। किसी तरह अपना वा अपने परिवार का पेट पालने वाले गरीब रामफल कुश्वाहा को अब शासन प्रशासन से ही मदद की उम्मीद है। देखने वाली बात यह होगी कि शासन प्रशासन रामफल कुश्वाहा की मदद के लिए कब तक हांट आगे बढ़ाता है। किया नाम है आपका रामफल कहां कि नाम है गाउं का बदवार आपका मकान गिर गया है क्यों आवाज नहीं मिला था आपको आवेधन किया था अपने कितनी बाद आवेधन किया अपने क्या कहते हैं शर्पन सिकेट्री क्या कहते हैं नाम नहीं आए आपका मकान तो गिल गया आप कैसे रहेंगे आप कोई पक्का मकान है आपके पास कितने लोग है आपके घर में हमारे पुताव रहाई है रहाई रहाई है रहाई लवावास का लाभ आपको नहीं मिला शर्पन्ज का नाम बताएंगे क्या नाम है शर्पन्ज का नाम है भाई मुनी भाई सलपन्ज ने भी आपकी बात नहीं सुनी तो अब यह थीक है